हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVEST FOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, हम आज के दिन में एक और अमीरों के IPO की हम बातें करने वाले हैं, मतलब RICH PEOPLE IPO, ऐसा IPO जो कि अमीरों के लेने लायक है। ओके, ऐसे IPO से रिलेटेड हम बातें करते रहे हैं हमेशा, और कल भी हमने एक ऐसे ही शेयर से रिलेटेड, एक ऐसे ही IPO से रिलेटेड बातें करी थी। यहाँ देख सकते हैं आप, आ, देखिए अमीरों का IPO, इससे रिलेटेड भी हमने यहाँ पर बातें करी थी। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अब बात करते हैं हम एक और IPO के रिलेटेड, जो कि यहाँ पर किस कंपनी का आता हुआ दिखाई दे रहा है, Rhetan TMT। Rhetan TMT अमीरों का IPO कैसे है, इससे रिलेटेड बातें करेंगे। कंपनी करती क्या है उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बातें करेंगे इसके फाइनेंशियल्स क्या है, इसकी डिटेल्स क्या है, GMP क्या चल रहा है जो कि इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है, क्या इस, अ, कब लास्ट डेट है विड्रॉ करने की, कब लास्ट डेट है यहाँ पर लिस्टिंग होने की, वो सब चीज़ हम बातें करते हुए नजर आएंगे। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा INVEST FOREVER चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि इंपॉर्टेंट न्यूज़, कहाँ पर आपको पैसा लगाना है, कहाँ पर आपको पैसा नहीं लगाना है, कहाँ आपकी कोई क्वेरीज हो वो सॉल्व कर सकूं, एज वेल एज किस IPO में पैसा लगाना है, किस IPO में पैसा नहीं लगाना है, वो सब मैं आपको यहाँ पर बताता रहता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन को हिट नहीं कर रखा तो बेल आइकन को हिट कर लीजिए। एक वीडियो अभी डाली है, न्यूलैंड लेबोरेटरीज बारह दिन में यहाँ पर दस परसेंट के रिटर्न दे दिए और आज भी लगभग पाँच परसेंट ऊपर है, जाके देख लीजिए। वीडियो बनाने के बाद दोबारा यहाँ पर दो परसेंट भागता हुआ नजर आया, तो जाके एक बार देख सकते हैं। Rhetan TMT की बात करें तो Rhetan TMT की अगर हम देखते हैं, जैसे TMT मतलब सरिया वगैरह ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है, जो कि हमारे कंस्ट्रक्शन में यूज होती हुई नजर आती है, और ये अभी कंपनी, अ, यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है। और इससे रिलेटेड अगर हम बात करें तो ये गुजरात बेस्ड एक कंपनी यहाँ पर है। यहाँ पर अगर बात करें इनके प्रोडक्ट्स, वही सेम यहाँ पर, अ, प्रोडक्ट्स यहाँ पर नजर आते हैं। तो यहाँ पर, अ, यहाँ पर देखते हैं राउंडेड बार यहाँ पर बनाते हैं, और भी बहुत सारी चीजें देखने के लिए एक बार प्रोडक्ट्स पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर चीजें समझ में आएगी कि क्या क्या ये प्रोडक्ट्स यहाँ पर TMT बार, राउंडेड बार, ये सारे बनाते हुए दिखाई देते हैं, जो कि फ्लोर्स, घर, ओके, कंस्ट्रक्शन में यहाँ पर काम आते हुए दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं इसकी, तो देखिए इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग मतलब IPO आता हुआ इसका दिखाई दे रहा है, उससे रिलेटेड सारी डिटेल्स अब एक एक करके हम यहाँ पर देखते हुए नजर आएंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कंपनी की। तो कंपनी की अगर हम बात करते हैं तो आपको पता चलेगा, आ, ये एक TMT bar and rounded bar बनाने वाली कंपनी है जो कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में काम आती है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। गुजरात बेस्ड ये, अ, प्लांट है, ओके, गुजरात बेस्ड कंपनी है। इस सब लगभग पंद्रह सौ स्क्वायर फीट यार्ड का इन्होंने अभी एक खरीदी है ये company, if I am not wrong. The company's product have been Use in the construction of dam bridge. तो ये जितने भी आ, मैं हमेशा बता चुका हूँ कंस्ट्रक्शन में जितने भी काम आते हुए दिखाई देते हैं, ये सरिया उसी वो ही सरिया यहाँ पर आते हुए दिखाई देते हैं। हिंदी में सरिया कहते हैं गाँव की लैंग्वेज में, ओके। और बात करें तो वैसे इंग्लिश में TMT बार और राउंडेड बार भी यहाँ पर कहा जाता है। कंपनी में अब स्ट्रेंथ की बात करें तो वही सेम चीजें होती हुई दिखाई देगी कि वेल एजुकेटेड एक्सपीरियंस मैनेजमेंट है, ग्रुप सिनर्जीज है, लोकेशन इन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, ओके, ये सब चीज यहाँ पर बताई जाती है। अब इसके फाइनेंशियल्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको कुछ चीजें दिखाई देंगी। यहाँ पर मार्च 2020 का, मार्च 2021, मार्च 2022, मतलब तीन साल का डेटा है। जो यहाँ पर नेगेटिव था, यहाँ नेगेटिव था, एकदम ही रिसर्च रिजर्व्स और सरप्लस लगभग बढ़ते हुए दिखाई दिए। कितने 10 करोड़ के आसपास के यहाँ पर रिजर्व्स बढ़ गए हैं। क्यों बढ़ गए? तो देखिए इस दौरान जो ये पर्टिकुलर पीरियड है, यहाँ पर मेटल्स बहुत ज़्यादा चलती हुई दिखाई दी है। तो हर एक बड़ी कंपनीज यहाँ पर आ, अच्छा खासा पैसा बड़ी कंपनी ने भी कमाया, छोटी कंपनी ने भी कमाया है। और जो आयरन और ये जो TMT, इसकी जो हम बातें कर रहे हैं, तो ये सीजनल बिजनेस है। आगे चल के अगर हम बात करें इंडिया का कंस्ट्रक्शन होना है, शायद ऐसी कंपनीज की आपको तकदीर बदलती हुई नजर आ सकती है, नो डाउट। बट याद रखिए जो ये कंपनीज होती है ना, छोटी सी कंपनीज है, जब हम सीजनल बिजनेस की बात कर रहे हैं, हम जब बात कर रहे हैं यहाँ पर स्टील के बिजनेस की, हम बात कर रहे हैं मेटल्स के बिजनेस की, तो ऐसे में आपको बड़ी और बेहतरीन कंपनी पे दाव लगाना अच्छा रहता है। क्यों? क्योंकि अगर उनके शेयर गिर भी जाते हैं तो उनमें काबिलियत है कि वो उठ जाए। बट ये जो छोटी कंपनीज होती है ना, आ, आ, तो ऐसी कंपनीज के शेयर कब उठे कब ना उठे कुछ नहीं पता चलेगा। एज वेल एज ये एक SME IPO है। SME IPO क्या होता है उसकी डिटेल्स मैं आई बटन पे दे दूंगा, तो आई बटन पे आप देख लीजिएगा। SME मतलब स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस, तो ये छोटी-छोटी कंपनीज ला के IPO लाती है। IPO लाने के बाद लोगों से पैसा रेज करती है, बताती कुछ है करती कुछ है, ज़्यादा डिटेल्स होती नहीं है, और फिर यहाँ पर लोग क्या हो जाते हैं, फंस जाते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। नेटवर्थ देखेंगे तो कंपनी की नेटवर्थ यहाँ पर लगातार बढ़ी है, 30 लाख फिर 7 करोड़ और फिर 23 करोड़ के आसपास हो गए। प्रॉफिट की बात करें तो देखिए यहाँ पर लगभग अट्ठावन, अट्ठावन लाख का यहाँ पर घाटा हुआ था मार्च 2020 में। एक साथ ही 13 करोड़ का प्रॉफिट हुआ अगले, सॉरी 13 लाख का प्रॉफिट हुआ, सॉरी अट्ठावन लाख का घाटा हुआ था, फिर 13 लाख का प्रॉफिट हुआ, ओके, और फिर इसके बाद 2 करोड़ 34 लाख का प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दिया। तो मैं जैसे कि मैंने बताया था ये एक साथ ही चीजें बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, ओके, तो इसलिए ऐसी चीजों पे भरोसा नहीं किया जाता, और वो भी तब जब IPO में पैसा लगा रहे हो, ओके, किसी पर्टिकुलर लिस्टेड कंपनी में जिसका एक एक्सपीरियंस है, जिसका एक चार्ट है, जिसके पास एक डेटा है, जिसकी एक हिस्ट्री है, उसमें आप पैसा लगाते हैं तब ठीक है। बट ऐसी कंपनी जहाँ पर लगातार ऐसा कुछ होता है, नई लिस्ट हो रही है, एक साथ ही अच्छा दिखाने के, के आपको पैसा ठगने वाली फिर बातें हो जाती है। यहाँ पर बात करें टोटल रेवेन्यू की, रेवेन्यू बढ़ती हुई नजर आ रही है, रेवेन्यू तो बढ़ेगी, as well as total asset भी साथ साथ बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऑब्जेक्टिव की बात करें तो हमेशा एक कंपनीज का यही रहता है कि हमें यहाँ पर पैसे की जरूरत है, हम यहाँ पर कंपनी को एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, कैपिटल रिक्वायरमेंट है, वही यहाँ पर सब चीज होती हुई दिखाई देगी, कुछ नया पुराना होता नहीं है।
इसके अलावा बात करें कंपनी से रिलेटेड तो 22 से 25 तारीख तक ये ओपन था, आज इसकी एक लास्ट डेट है। ओके, अब 25 तारीख को वीडियो क्यों बना रहा हूँ? 25 तारीख को वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अगर किसी ने लगा रखा है तो उसे यहाँ पर व्यू मिल जाए, किसी ने लगाने की सोच रहा है तो यहाँ पर आपको व्यू मिल जाए, क्योंकि पहले दूसरे दिन में क्या होता है किसी को नहीं पता चलता। दस रुपए का फेस वैल्यू है। आ, बात करें सत्तर रुपए पर शेयर पे यहाँ पर आपसे पैसे मांगे जा रहे हैं। ओके, कि सत्तर रुपए दीजिए, एक शेयर के बदले आपको यहाँ पर आ, शेयर मिलता हुआ नजर आएगा। और अमीरों का IPO क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर आपको अगर शेयर लेना है तो जैसे कि आप नॉर्मल IPO में जाते हैं तो चौदह हजार में आपको एक IPO मिल जाता है, चौदह से पंद्रह हजार के बीच में। और कुछ शेयर्स होते हैं, इसमें अगर हम बात करें दो हजार तो शेयर्स हैं, और एक IPO की वैल्यू कितनी है? एक लाख चालीस हजार। तो आपको एक लाख चालीस हजार रुपए यहाँ पर लगाने पड़ेंगे, तब जाके आपको एक IPO मिलेगा। तो बड़े-बड़े जब IPO आते हैं तो आपने देखा होगा कि आपको IPO नहीं मिल रहा, आप लगातार लगाए जा रहे हैं, IPO नहीं मिल रहे। बट ऐसे IPO जो SME IPO होते हैं, देखिए SME IPO, SME IPO की देखरेख एक्सचेंजेस करती है, तो मतलब बीएसई पे लिस्ट हो रहा है तो बीएसई इसकी देखरेख करेगी, सेबी से ज्यादा इसका कोई मतलब नहीं है। एज वेल एज बात करें one forty one lakh forty thousand के आसपास का IPO है। ओके, तो जिसके पास करोड़ों रुपए है जो रिस्क ले सकता है वो यहाँ पर लगा सकता है, बट जिसके पास चार लाख पांच लाख रुपए है या इतने ही पैसे हैं और वो सोच रहा है कि यहाँ पर लगा दूंगा और एक साथ ही शेयर भागेगा और शेयर यहाँ पर आपको करोड़पति बना देगा, तो, तो थोड़ा सपनों की दुनिया से बाहर आके स्टॉक मार्केट की रियलिटी के में आइए, तो आपको बहुत सारी रियलिटी यहाँ पर पता चलेगी। और रियलिटी जानने के लिए चैनल को देखिए, तब आपको यहाँ पर पता चलेगी कि आप पैसे किस तरीके से कमाते हैं। एच एन आई की बात करें फिफ्टी परसेंट, रिटेल की बात करें फिफ्टी परसेंट ऑफर दिया जा रहा है, मतलब फिफ्टी परसेंट यहाँ पर रखा गया है। अ, इसके अलावा कंपनी की बात करें, कंपनी के promoter Ashoka mat, mat cast limited and Shalin Shah are the company promoters है। अभी लगभग 99% के शेयर इनके पास है। अब IPO आ जाएगा, लिस्ट हो जाएगा, उसके बाद 62.12% के शेयर यहाँ पर रह जाएंगे, तो यहाँ पर डाइल्यूट की जा रही है। इसके अलावा और कुछ चीजें देखें तो 22 तारीख को यहाँ पर खुला था, 25 तारीख मतलब आज के दिन लास्ट डेट है। बेसिस ऑफ अलॉटमेंट की बात करें तो अगर शेयर आपको मिला होगा इसका एक अलॉटमेंट तो 23 तारीख को पता चल जाएगी, नहीं मिला होगा तो पैसे आ जाएंगे आपके अकाउंट में, एक तारीख को इनिशिएट किया जाएगा, जो कि क्रेडिट ऑफ शेयर, शेयर मिल जाएंगे तो दो तारीख को आपके, आपके डीमैट में शेयर आ जाएंगे। और पांच तारीख को ये शेयर क्या होगा, लिस्ट होगा, Rhetan TMT IPO listed date मतलब पांच तारीख, पांच तारीख को यहाँ पर लिस्ट होगा, पांच तारीख को आपको पता चल जाएगी कि आपको यहाँ पर पैसा लग, आपने जो पैसा लगाया है वो यहाँ पर वर्थ it है या नहीं है। तो सबसे पहले GMP, जब हम IPO लगाते हैं तो GMP मतलब ग्रे मार्केट प्रीमियम, मतलब डब्बा बाजार जो प्राइमरी मार्केट है उधर इसका भाव क्या चल रहा है, क्योंकि अगर उधर इसका भाव अच्छा चल रहा है तो याद रखिए IPO भागते हुए नजर आते हैं। IPO में आ, जिसे कहते हैं बड़े-बड़े लोग खरीदने को उतर, उतारू हो जाते हैं, बहुत ज्यादा सब्सक्राइब भी होते हैं, बट जिनका IPO, जिनका GMP अच्छा नहीं होता वहां पर लोग फंस जाते हैं और सालों तक नहीं निकल पाते और शायद उनके पैसे उन्हें नेगेटिव में ही निकालने पड़ते हैं। तो GMP की बात करें तो अभी चल रहा है तीन रुपए का GMP घाटे में।
मतलब माइनस में थ्री का यहाँ पर GMP 25 तारीख डेट है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आप लगाते हैं तो ये सिक्सटी सेवन रुपीज पे शायद ये लिस्ट होता हुआ नजर आए। और मार्केट का सेंटीमेंट भी मैटर करता है। अभी मार्केट कैसी है, अभी मार्केट हमें दिखाई दे रही है, चलो अच्छी अच्छी खासी आज भी भागी है, बट बीच में दो तीन दिन यहाँ आप देखेंगे तो मार्केट गिरी थी, यहाँ मार्केट गिर रही थी, तब IPO आना बंद हो गए थे, बट मार्केट भाग रही है तो IPO आ रहे हैं। तो थोड़ा सा आपको चीजें समझनी है, उसके अकॉर्डिंग बिहेव करना है। और जितने ही बड़े-बड़े लोग हैं वो IPO के पीछे नहीं पड़ते, सीधे मार्केट में पैसा लगाते हैं, वहां से पैसा कमाते हैं। एज वेल एज यहाँ पर कुछ रिव्यू भी है, बहुत यहाँ पर एक रिव्यू करते हैं, उन्होंने सिंपल कहा है अवॉइड करने के लिए। क्यों कहा है? क्योंकि एक साथ जो ये फंड आया है, जो एक साथ ही इनकी रेवेन्यू आता, प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, ये एक क्वेश्चनेबल है। ओके, एज वेल एज बात करें, एक बहुत ज़्यादा महंगा नजर आता है, डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, बट कोई बात नहीं, हमें अब ज़्यादा पैसा लगा के पैसों को बर्बाद नहीं करना, हमें यहाँ पर चीज़ें समझनी है। तो मेरी तरफ से भी ना है, अगर आप ज़्यादा करोड़पति है, आपके पास पैसे हैं तो उस टाइम रिस्क ले सकते हैं, बट जहाँ पर GMP भी नेगेटिव में हो वहाँ पर रिस्क लेने का कोई फायदा नहीं रहता। सीधे मार्केट में पैसा लगाइए, अच्छा खासे पैसे यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलते रहे। और आई बटन पे लिंक दूंगा, उसे जाके देख लीजिएगा। तो thank you so much, God bless.